हेलो एवरिवान, वेलकम टू माई यूटूब चैनल, इंग्लिश लिटरेचर ओनलाइन क्लासे और आज हम जिस पोएम को पढ़ने जा रहे हैं, वो है On His Blindness by John Milton John Milton की अब बहुत ही फेमस पोएम है, यह एक सॉनेट है, जो कि पेटरारकन स्टाइल में लिखा गया है यह जो पेटरारकन स्टाइल में सॉनेट लिखा गया है, जो कि टू पार्ट में डिवाइड़ होता है, फर्स्ट इस ओक्टेव एट लाइन्स की और सेकेंड इस सेस्टेट की सिक्स लाइन्स होती है, जो ओक्टेव वाले पार्ट के अंतर पोएम्ट अपनी प्रोब्लम्स ब रहते हैं, विल्टन लोस्ट इस आइसाइट इन 1652, तो यहां इस पोएम में पॉइट अपना दुख बताते हैं, अपनी इनर फिलिंग्स बताते हैं, कि उनको कितना दुख हो रहा है, कि उनकी आखों की रोशनी चली गई है, तो अफकोर्स यह ओटोबाग्राफिकल सॉने भी है, और इस पोएम का जो राइम स्कीम है, वहा है, A-B-B-A, A-B-B-A, C-D-E, C-D-E, और इस पोएम की जो यह टाइटल है, On His Blindness, यह काफी सालों बाद, Thomas Newton और Bishop Newton ने इस टाइटल को रखा है, उससे पहले इस टाइटल का नाम, इस पोएम की जो फॉर्स लाइन है, When I consider how my light is spent, यही था, तो स्टार्ट करते हैं अब हमारी पोएम, On His Blindness, When I consider how my light is spent, जब मैं यह सोचता हूँ कि मेरी आखों की रोशनी कैसे चली गई, Light का यहां पर बहुत सारे मिनिंग हो सकते हैं, उसमें से first मिनिंग तो यह होता है, आखों की रोशनी से, कि मेरी आखों की रोशनी कैसे चली गई, और दूसरा इसका मिनिंग हम लाइफ से भी ले सकते हैं, Half my days in this dark world and white, कि अभी तो मेरी आधी life भी complete नहीं हुई है, Half my days, यानि कि अब उससे पहले before, कि मेरी तो आधी life भी पूरी नहीं हुई है, और इतनी जल्दी मेरी आखों की रोशनी चली गई, और आखों की रोशनी जाने से अब यह world point के लिए dark और white लग रहा है, dark world and white, कि आखों की रोशनी चली गए तो उसको पूरी दुनिया ऐसे dark लग रही है और बड़ी लग रही है, तो और उस point के चारो तरफ darkness ही darkness हैं और blind होने की वज़े से अब point को कहीं सारी difficulties को भी face करना पड़ेगा, and that one talent which is death to hide, lodge with me useless, कि मेरे अंदर जो यह talent है, talent कौन सा talent जो की God ने मुझे दिया है, वो talent है writing, the talent of writing poetry, और जो poet की जो creative imagination है, यह जो सारा talent है, जो मुझे God ने दिया है, तो वो talent ऐसे ही मेरे अंदर रह जाएगा, वैसे तो God ने सबको ही कोई ना कोई talent दिया ही होगा, पर यह हम पर depend करता है कि हम उस talent को कैसे लेते हैं, उस talent को हम बढ़ा दे हैं, या फिर उसको खुद से ही destroy कर दे, तो इसमें यह है कि, यह जो God ने मुझे talent दिया है, अब मेरे तेत तक यह talent मेरे साथ तो रहेगा, पर उस talent का मैं use नहीं कर पाऊंगा, और यह जो talent है, यह word एक story से लिया है, the talent is reference to the biblical talent, यह एक छोटी से story है, जिसके अंदर भी यह बताते हैं, कि एक master होता है, एक story में, जो कुछ समय के लिए कहीं भार जा रहा होता है, तो वो अपने three servants को बोलता है, बुलाता है, और उन servant को कुछ unit देता है, gold की, तो talent यहाँ पर एक gold या silver की को unit है, जिसमें first अपने servant को five unit देता है, five talent, और अपने second servant को वो two talent देता है, और first servant को वो एक talent देता है, और इन talent का, वो उनको बोलता है है कि इन talent का ध्यान रखना, और जब वो master बहुत सालों बाद में वापस आते हैं, तो वो अपने तीनों servant को बुलाते हैं और उनको पूछते हैं, कि आपने उस talent का कैसे use किया होगा, जब first servant से पूछते हैं, कि आपने अपने talent का कैसे use किया, तो first और second, दोनों servant अपने उस talent को double कर देते हैं, सेफ रखने के लिए, लेकिन वो उसका use नहीं करता है, तो master अपने servant पर इतना गुस्सा होता है, कि उसको अपनी service से निकाल देता है, और जो बाकी दो servant होते हैं, उनको reward देता है, तो यह एक छोटी से story है, तो यह वहीं से लिया गया है talent, what? तो my soul more band to serve there with my maker, maker यहाँ पर God है, तो यह जो line है, जिसके अंदर point यह बताना चाहते हैं, कि वो God को serve करना चाहते हैं, अपना talent यूज़ करके, and present my true account, last he returning child, और जब मैं भगवान को बताऊंगा, कि मेरे साथ यह यह बुरा हुआ है, और मेरे साथ इतना बुरा होने की वज़े से, मैं अपना talent यूज़ नहीं कर पाया हूँ, तो God मुझे डाटेंगे, कि मैंने तुम्हें talent दिया था, और तुमने उस talent का यूज़ नहीं किया, returning child, कि child का मतलब हुआ है, scold, डाटना, तो यह उसी story की तरह है, जो talent की story है ना, जिसके अंदर उसका, जो उसका master होता है, वो अपने servant को डाटता है, कि मैंने तुम्हें talent दिया, तो तुमने उसका कोई use ही नहीं किया, उसी तरीके से, point को ड़ लग रहा है, कि जब मैं, God ने मुझे भी एक talent दिया है, पर उस talent का मैं use ही नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि अब तो मैं blind हो चुका हूँ, तो वो poetry नहीं लिख पाएंगे, तो इसी वज़े से, फिर God उससे डाटेंगे, कि मैंने आपको talent दिया, और आपने उस talent को waste कर दिया, आपने उसको use ही नहीं किया, इस बाद से poet परिशान हो रहे है, क्या बगवान मुझे से मेरा काम पूछेंगे, कि मैंने कितना day labor किया है, कि मेरे आँखों की रोशनी जाने के बाद भी, वो मेरे labor के बारे में पूछेंगे क्या, तो यहाँ पर poet question कर रहे है, कि poet बताते हैं कि वो जो question कर रहे हैं, वो कितना silly question है, I fondly ask, यानि कि वो question जो वो कर रहे हैं, कि क्या वो God मुझे से पूछेंगे, कि मैंने कितना labor किया है, मैंने अपने talent को use किया है, या नहीं किया है, यह जानने के बाद भी, कि मेरे आँखों की रोश्णी चली गई, तो यह question कितना silly है, कितना मुर्खता पूर्ण question होगा यह, but patience to prevent, लेकिन, मेरे अंदर जो poet के अंदर जो patience है, वो उसे ऐसा गोट से ऐसा question करने से रोग देती है, that murmur soon replies, और patience उसे, जब poet that murmur, जब poet यह सब बोल रहा होता है, soon replies, तब patience उसे reply करती है, उसे बताती है, God does not need either man's work or his own gifts, उसे, patience उसे यह बताती है, कि God को आपके work के बारे में नहीं पुछेंगे God, और नहीं God अपना दिया हुआ talent वापस लेंगे, who best bear his mild, bear his mild york, york एक ox के उपर, ox की peat पर रख के जो लकडी का कुछ होता है, जिससे हल जोता जाता है, तो यह york वही है, जो उन ox को direction देती है, जो talent God ने तुमें दिया है, उसका use तो अच्छी, उसका use करना चाहिए, तो यह तो अच्छी बात है, कि अगर तुम God के दिया हुए talent को use करते हो, लेकिन अगर उनके दिया हुए talent को तुम use नहीं भी करते हो, तो अब भी God तुमें कुछ नहीं कहेंगे, और जो यह, यह जो bear his mild york, और God ने तुमें responsibilities दी है, कि आपको talent दिया है, आपको कुछ responsibilities दी है, to serve him best, और यह responsibilities दी है, और God को, अगर तुम serve करते हो, यह responsibilities पूरी करते हो, तो तुम उसे बहुत ही अच्छे से God को serve करोगे, his state is kingly, thousand at his bidding speed, कि God का जो यह kingdom है, is kingly, कि God का kingdom बहुत बड़ा है, thousands at his bidding speed, कि बहुत सारे लोग हैं, जो God के order का wait करते हैं, कि God उन्हें order देंगे, कुछ काम करने के लिए, and post a land and ocean without rest, और वो जो लोग हैं, जो wait करते हैं, गोड के orders का, वो लोग उन duties को fulfill करने के लिए, बिना rest किये, बिना rest किये, समूद्र और जमीन तक की यात्रा भी करते हैं, they also serve, who only stand and wait, और वो लोग भी God को serve करते हैं, जो सरफ खड़े रहते हैं, और इंतजार करते हैं, गोड के आने वाले order का, आने वाले आदेश का, तो वो लोग भी God को ही serve कर रहे होते हैं,